राज्य के एकनाथ शिंदे सरकार का शीतकालीन अधिवेशन भले ही खत्म हो गया हो, लेकिन इसकी चर्चा अभी तक हो रही है। पूरे सत्र के दौरान विपक्ष कमजोर नजर आया, जबकि उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस उन पर भारी पड़ते हुए नजर आए। ऐतिहासिक पूरक मांगे लोकायुक्त विधेयक के लिए जाना जाएगा यह सत्र। विधानमंडल का शीतकालीन सत्र लोकायुक्त संशोधन विधेयक की मंजूरी और ऐतिहासिक पूरक मांगों के लिए जाना जाएगा। सत्र के दौरान नागपुर के विधान भवन की सीढ़ियों पर भले ही विरोधी दल ने एकता दिखाई, लेकिन सदन की कार्रवाई में उनकी एकता तार तार हो गई। सत्ताधारी दल के विधेयक विधानसभा के वेल में आकर विपक्ष के खिलाफ नारेबाजी करते दिखाई दिए। हालांकि विपक्ष ने बार बार आरोप लगाया कि विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर बोलने नहीं देते। इसी से नाराज होकर उन्होंने अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने का पत्र सत्र के खत्म होने की पूर्व संध्या पर सचिव को दिया, जिसे राजनीतिक हलकों में बेदम माना जा रहा है। नागपुर में शीतकालीन सत्र शुरू होने की पूर्व संध्या पर हुई मंत्रिमंडल की बैठक में लोकायुक्त संशोधन विधेयक को हरी झंडी दी। उनके अनुसार मुख्यमंत्री और उनका पूरा मंत्रिमंडल लोकायुक्त की जांच के दायरे में आएगा, लेकिन सदन में जब विधेयक रखा गया तो बहुत सारी खामियां सामने आई। विपक्ष की अनुपस्थिति में बिना खर्च के ही लोकायुक्त संशोधन विधेयक 2022 मंजूर कर लिया। हालांकि सरकार की ओर से उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने दावा किया कि समाज सेवक अन्ना हजारे जिस तरह के लोकायुक्त चाहते हैं, उसी तरह का बनाया गया है। पूरक मांगों ने भी इतिहास रचा। महाराष्ट्र के इतिहास में पहली बार शीतकालीन सत्र के दौरान नागपुर में करीब बावन हजार करोड़ रुपए की मांग मंजूर की गई। ठाकरे गुट के नेता और विधान परिषद में विपक्षी नेता अंबादास दानवे ने शिंदे गुट के कई मंत्रियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए इस्तीफे मांगे। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे पर नागपुर में भूमि घोटाले का आरोप लगाया, जबकि मुख्यमंत्री के करीबी कृषि मंत्री अब्दुल सत्तार पर चारागाह जमीन घोटाला लगाया। शिंदे सरकार के कैबिनेट मंत्री उदय सामंत, संजय राठौड़ और शंभुराज देसाई पर भी भ्रष्टाचार के आरोप लगाए गए। दानवे ने कई और मंत्रियों के घोटाले और भ्रष्टाचार उजागर करने का दावा किया, लेकिन तब तक सत्र खत्म हो गया।